Hello everybody, welcome to mystic world 1111। ये आप लोगों की collectivereading है और आज हम ये करने जा रहे हैं कि उनकी हिडन फीलिंग्स आपके लिए क्या हैं। सो, हम उनकी डीपेस्ट फीलिंग्स आज रिवील करने की कोशिश करेंगे, जो फीलिंग्स उन्होंने आपको कभी नहीं बताई हैं ये जानने की कोशिश करेंगे। इस रीडिंग में बहुत कुछ ऐसा भी आ सकता है जो ऑलरेडी आप जानते हैं, बट हम डीप जाने की कोशिश करेंगे कि वो डीप डाउन आपके लिए क्या फीलिंग्स रखते हैं जो वो आपको बताना नहीं चाहते या बताने से डरते हैं for whatever reason, but हम जानने की कोशिश करेंगे कि उनकी हिडन डीप फीलिंग्स आपके लिए क्या हैं। सो, इस रीडिंग को आप मेल के लिए देख सकते हैं, फीमेल के लिए और सेम जेंडर के लिए भी देख सकते हैं। इसके अलावा रिगार्डलेस आपकी क्या सिचुएशन है, ये सब लोगों के लिए रीडिंग ओपन है। आप इसको अपने हस्बैंड, वाइफ, क्रश सब के लिए देख सकते हैं, बट शर्त यह है कि आपको किसी से प्यार है और आप जानना चाहते हैं कि उनकी हिडन फीलिंग्स आपके लिए क्या हैं। सो, इसमें चैनल मैसेजेस भी होंगे, सॉन्ग्स भी आपके लिए हम निकालेंगे। शुरुआत से पहले मैं हमेशा आप लोगों से कहती हूँ कि कार्ड्स पॉसिबिलिटीज़ बताते हैं, आपकी फाइनल डेस्टिनेशन सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है, सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है कि फाइनली आपकी लाइफ में क्या होना है। इसलिए आप लोगों ने अपने दिल और दिमाग को ओपन रखकर इस रीडिंग को देखना है। इसके अलावा मेरे जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं, थैंक यू सो मच आप लोगों के प्यार और सपोर्ट के लिए। I truly deeply appreciate each one of you and I love you all. अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर तो आपने भी इसको सब्सक्राइब करना नहीं भूलना। पसंद आए तो लाइक भी कर दीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा। सो, अब हम स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। इसके अलावा इंस्टाग्राम का लिंक मेरा डिस्क्रिप्शन में है, अगर आप में से किसी का दिल करे आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पर भी ज़रूर फॉलो कर लीजिएगा। सो लेट्स स्टार्ट। आपके लिए दो सॉन्ग्स हम निकालेंगे और देखेंगे कि क्या एनर्जी है, क्या वाइब है या क्या थीम है आप लोगों के कनेक्शन की। कोई एक्स्ट्रा मैसेज हो सकता है इन सॉन्ग्स में आपके लिए। सो फर्स्ट वी हैव तैनू समझावां की। वाओ। सो एक तो मैसेज ये आ रहा है इस सॉन्ग से कि आपको ऐसा लगता है कि वो आपसे प्यार नहीं करते या आपकी परवाह नहीं करते। सो दैट्स वाई शायद ये उनका मैसेज है कि वो आपको क्या समझाएं, आप जान ही नहीं सकते कि वो कितना आपसे प्यार करते हैं और कितनी आपकी परवाह करते हैं। कुछ लोगों के लिए सेपरेशन सिचुएशन हो सकती है। So this is a very beautiful song. इस रीडिंग के बाद आपने ये सॉन्ग ज़रूर सुनना है, हो सकता है इसमें आपके लिए कोई स्पेशल मैसेज हो। मैं तैनू समझावां की ना तेरे बिना लगदा जी, तू की जाने हाल मेरा, मैं करूँ इंतज़ार तेरा। सो मे बी आपके पर्सन वेट कर रहे हैं कि आप आ, उनसे बात करें, इनिशिएट करें कम्युनिकेशन में, बट ये टोटली आपका डिसीजन होगा।
सिचुएशन वाइस वर्सा भी हो सकती है, हो सकता है आप वेट कर रहे हों कि वो इनिशिएट करें। Then we have Baazigar, wow. So ये सॉन्ग तो आप सब लोगों ने सुना होगा, बाजीगर ओ बाजीगर तू है बड़ा जादूगर, मेरा दिल था अकेला तूने खेल ऐसा खेला, तेरी याद में जागूं रात भर। सो, कुछ मैजिकल भी है आप लोगों के इस कनेक्शन में, कुछ ऐसा मैजिक जो आप भुला नहीं पा रहे हैं, और डेफिनेटली ये मैजिक म्यूचुअल है, आपके पर्सन भी नहीं भुला पा रहे हैं इस कनेक्शन को, एंड I feel कि वो भुलाना चाहते भी नहीं क्योंकि they really do love you. मुझे ये वाइब आ रही है इन दो सॉन्ग्स से। सो ये दो सॉन्ग्स आपने इस रीडिंग के बाद ज़रूर सुनने हैं। सो लेट्स स्टार्ट। इन कार्ड्स को मैंने शफल कर लिया था। स्पिरिट हमें डिवाइनली गाइड कीजिएगा उनकी हिडन फीलिंग्स जो वो मेरे व्यूअर्स से छुपाते हैं। कुछ ऐसा भी आ सकता है जो आपको ऑलरेडी पता है। सो, आपने कोई भी मैसेज ज़बरदस्ती अपनी सिचुएशन में फिट नहीं करना है, जो आपसे रेजोनेट हो वो आप रख लीजिएगा। तो first we have the shadow side. Darkness से गुजर रहे हैं आपके पर्सन, ये तो बहुत सारे आ गए। कुछ डार्क है, कोई डार्क साइड है आपके पर्सन की या तो जो वो आपसे छुपा रहे हैं। Then we have nine of swords, the tower. बहुत ज़्यादा पेन है, अपसाइड डाउन हो गई है ज़िंदगी, बैलेंस बिल्कुल ख़राब है। Wow, the lovers, this is the thing. आपसे बहुत प्यार करते हैं। एस ऑफ सोर्ड्स, आपसे बात करना चाहते हैं, उनकी डीप डीप डिज़ायर है ये, hidden feelings. Next we have six of pentacles, उनकी deep feelings. We have seven of swords. Okay, one more card spirit, two cards आ गए और ये दोनों हम रख लेंगे। We have two of swords and the fool. और आज मैं बॉटम ऑफ द डेक भी देख लेती हूँ, ओवरऑल एनर्जी होगी। So we have seven of cups. Okay, तो यहाँ पे सेवन सेवन ट्वाइस है, किसी के लिए सिग्निफिकेंट हो सकता है, बट I feel यहाँ पर एयर एनर्जी बहुत ज़्यादा है। लीब्रा, जेमिनाई, एक्वेरियस, यहाँ पर पाइसीज, कैंसर, स्कॉर्पियो भी है, and Capricorn with the shadow side. I feel कि ये डेविल कार्ड है, एंड द फूल मेरे लिए सेजिटेरियस कार्ड है। सो ये स्टार साइंस हैं, लेकिन मैं हमेशा आप लोगों से कहती हूँ कि रिगार्डलेस ऑफ स्टार साइंस अगर एनर्जी आपसे मैच होती है तो बिल्कुल आपकी रीडिंग है। सो सबसे पहले मैं फिर से सॉन्ग के ऊपर आऊँगी, मैं तैनू समझावां की ना तेरे बिना लगदा जी। सो, बिल्कुल सेकंड कर रहे हैं इस सॉन्ग को ये सारे कार्ड्स, क्योंकि I feel आपके पर्सन इस वक्त बहुत कॉन्फ्लिक्ट में हैं, बहुत परेशान हैं, एंग्जाइटी है, डिप्रेशन है, बहुत डिप्रेस्ड एनर्जी है, कुछ हैवी एनर्जी मुझे फील हो रही है। बट आप लोगों ने परेशान नहीं होना। आपके पर्सन डीपली हार्ट ब्रोकन है, उन्हें ऐसे लगता है कि किसी ने मार दिया है उन्हें। अगर यहाँ पे वो गाना आ जाता मार डाला <laughs> तो ये भी गलत ना होता। सो एनीवेज, हो सकता है आप में से किसी को ये सॉन्ग पसंद हो, बट एनीवेज आपके पर्सन बिल्कुल इस वक्त देवदास बने हुए हैं। <laughs> I know it's not funny, और ये बिल्कुल भी जेंडर स्पेसिफिक रीडिंग नहीं है, बट श्योरली मैं आपको इतना बता सकती हूँ जो कार्ड्स में मुझे नज़र आ रहा है कि वो बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड हैं और इसीलिए वो आपसे ये कह रहे हैं कि मैं तैनू समझावां कि वो आपको क्या समझाएं कि आपके बिना उनका दिल नहीं लग रहा है, वो बहुत सैड हैं। आपको लग रहा होगा सरफेस पे वो बहुत कूल एक्ट कर रहे होंगे, बट उनकी डीपेस्ट जो ट्रूएस्ट और हिडन फीलिंग्स हैं, डेफिनेटली प्यार म्यूचुअल है, बहुत ज़्यादा आपसे प्यार करते हैं और वो शायद कन्फेस नहीं करना चाहते क्योंकि उनमें इतने गट्स नहीं है या तो या फिर कॉन्फिडेंस नहीं है, या उनको ऐसे लगता है कि उनमें इतनी पावर नहीं है कि वो अपना सच आपसे शेयर कर सकें या रिवील कर सकें आपके सामने। कन्फ्यूजन है, परेशानी है, क्रॉस रोड्स पर हैं आपके पर्सन, इनडिसाइसिव हैं, आपके पर्सन डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं कि उन्हें कौन सा रोड सेलेक्ट करना है, किस रास्ते पर उन्होंने जाना है। And it has nothing to do with you. उनकी डीप फीलिंग्स हैं ये, ये हिडन फीलिंग्स हैं। वो आपको आज इस रीडिंग के ज़रिए बताना चाहते हैं कि यू आर एब्सोल्युटली वंडरफुल, आप में कोई कमी नहीं है, आप में कोई बुराई नहीं है, यू आर अमेजिंग। बट ये जो कुछ भी उन्होंने एक्ट किया या जो भी कहा, ये सब उनकी तरफ से आ रहा था। उनके अपने फियर्स थे, उनके अपने ट्रॉमास थे, उनका अपना लैक ऑफ कॉन्फिडेंस था जिसकी वजह से उन्होंने एक सर्टन वे में एक्ट किया या कुछ वर्ड्स कहे आपसे, क्योंकि वो ऐसी स्टेज पर हैं अपनी ज़िंदगी की कि जहाँ पर वो ख़ुद भी नहीं जानते कि उन्हें क्या चाहिए, या फिर वो अपनी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा स्ट्रगल कर रहे हैं, उनकी ज़िंदगी में चीज़ें अपसाइड डाउन हैं, मे बी उनकी वर्क प्लेस पर काम सही नहीं चल रहा है, उनकी फैमिली में उनके रिलेशनशिप्स ठीक नहीं चल रहे हैं, बहुत ज़्यादा फैमिली ड्रामा है, या ओवरऑल उनकी ज़िंदगी में केओस है, बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा कन्फ्लिक्ट है, बहुत ज़्यादा टॉक्सिसिटी है उनके इर्द गिर्द जिससे वो इस वक्त डील कर रहे हैं। आई मस्ट से कि आपके पर्सन इस वक्त बहुत सी चीज़ों से डील कर रहे हैं और वो जेन्युइनली बहुत परेशान हैं, और इसमें जो आपसे अलहदगी है वो भी ऐड कर रही है डिप्रेशन में उनके, राइट। आपसे अलहदगी होना एक और डिप्रेसिंग चीज़ उनकी ज़िंदगी में ऐड हो गई है। आपसे अलग होना, या फिर यूँ कह लीजिए अगर आपकी अलहदगी नहीं है तो आपको वो नहीं दे पा रहे जो आप डिज़र्व करते हैं, आपको सपोर्ट नहीं वो कर पा रहे हैं। सो ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा डिप्रेसिंग हैं उनके लिए। मुझे ऐसे लग रहा है कि आ, उनके जहन में सिर्फ एक नहीं कई चीज़ें चल रही हैं इस वक्त, और ये उनकी हिडन फीलिंग्स हैं जो आज रिवील हो रही हैं।
हो सकता है कि आपके जहन में ये आ रहा हो कि वो आपके साथ सिंसियर नहीं है, वो झूठ बोलते हैं, वो लॉयल नहीं है, बट ऐसा कुछ भी नहीं है। क्योंकि समटाइम्स ऐसा होता है, आपके साथ भी ऐसा होता होगा कि हमारी ज़िंदगी में जब कोई एक चीज़ ख़राब होती है तो हम एक, हमारे जहन में एक फ़्लैशबैक चलता है, या यूँ कह लीजिए कि रीकैप चलता है सारे इवेंट्स का जो ज़िंदगी में हुए होते हैं, और उस प्रेजेंट टाइम में भी जिस जिस के साथ हमारा मसला हुआ होता है, जिस जिस चीज़ से हमें प्रॉब्लम होती है, वो सारी चीज़ें एक साथ हमारे जहन में आ जाती हैं और फिर हम एक बहुत डीप डिप्रेशन में जाते हैं। आपके पर्सन का बिल्कुल वैसा ही एक फ़ेज़ चल रहा है जिसमें सिर्फ आपसे अलहदगी या ये कनेक्शन ही नहीं बल्कि और भी बहुत कुछ है जिससे वो डील कर रहे हैं और वो बहुत ज़्यादा परेशान और कंफ्यूज्ड हैं। उन्हें समझ नहीं आ रहा कि वो कैसे इस परेशानी से निकलें। वो आपको अपनी ट्रू ऑथेंटिक सेल्फ नहीं दिखा रहे हैं, वो आपको ये दिखा रहे हैं कि वो खुश हैं, वो हैप्पी फेस रखते हैं आपके सामने और आपको ये बताने की कोशिश करते हैं कि सब कुछ ठीक है, लेकिन इस मास्क के पीछे, इस डिसेप्शन के पीछे तकलीफ़ है, पेन है, टर्मोइल है, इनर टर्मोइल है, कॉन्फ्लिक्ट है, अपसाइड डाउन है उनकी ज़िंदगी। अगर अभी वो आपसे कुछ कहते तो मेरा ख्याल है कि वो आपसे ये कहना चाहते कि I am a mess right now, ज़िंदगी मेस्ड अप हुई हुई है उनकी, और आपसे वो ट्रूली बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। कुछ लोगों के लिए सोलमेट वाइब्स आ रही हैं, कुछ के लिए ट्विन फ्लेम वाइब्स आ रही हैं, बट डेफिनेटली आपसे वो कम्युनिकेट करना चाहते हैं क्लियरली, क्योंकि एस ऑफ सोर्ड्स सच्चाई है, सच्चाई की आवाज़ है। सो आई फील कि आपके पर्सन आप आपके साथ कुछ शेयर करना चाहते हैं, बताना चाहते हैं, आपको सच्चाई बताना चाहते हैं। क्या है ये शेडो साइड, क्या है ये टॉक्सिसिटी, क्या है ये प्रॉब्लम जो आप लोगों के दरमियान में आ रहा है, वो आपसे शेयर करना चाहते हैं। और इसमें जो एक बर्ड है, ईगल कह लीजिए या what ever, but I feel कि ये एक सिंबल है मैसेज का, ऑफ कोर्स, और सच्चे मैसेज का, जेन्युइन ट्रू कम्युनिकेशन का। आई फील कि आपको उनका टेक्स्ट मैसेज आएगा बहुत जल्दी या कॉल आएगी। बट आपके पर्सन आज़ाद होना चाहते हैं, ये जो भी टॉक्सिसिटी है, ये जो भी परेशानी है, आपके पर्सन ज़िंदगी में आगे बढ़ना चाहते हैं, एक्सप्लोर करना चाहते हैं इस कनेक्शन को। उनका बहुत दिल करता है कि वो आपके साथ आगे बढ़ें, लेकिन वो इतने डिप्रेस होते हैं जब सोचते हैं आपसे कमिटमेंट के बारे में। ये नहीं सोचते कि आपसे कमिटमेंट करना कोई गलती होगी, नो, इस इस तरह से नहीं, बल्कि इस तरह से सोचते हैं कि क्या मैं वर्दी हूँ, क्या मैं इस इंसान के काबिल हूँ, द व्यूअर, आप वो ये क्वेश्चन करते हैं अपने आप से और इसलिए डिप्रेस हो जाते हैं। क्या मैं इनको वो प्रोवाइड कर सकती हूँ या कर सकता हूँ, क्या मैं इनके लिए अवेलेबल हूँ, क्या मुझसे ये हो पाएगा, क्या मैं इस काबिल हूँ। वो अपने आप से सेल <clears throat> सवालात करते हैं, I am sorry.
सेल्फ डाउट है बहुत ज़्यादा यहाँ पर, लैक ऑफ सेल्फ कॉन्फिडेंस है, डार्कनेस है। उन्हें ऐसे लगता है कि वो कुछ भी अच्छा डिज़र्व नहीं करते हैं, वो इतनी डार्क प्लेस पर हैं इस वक्त। बट आपको पता है कि डार्कनेस के बाद लाइट हमेशा आती है। सो होपलेस नहीं है आप लोगों की सिचुएशन। लेट्स सी कि वो और क्या फील करते हैं, उनकी हिडन फीलिंग्स क्या छुपा हुआ है इस वक्त आपसे। वाओ, वी हैव एनलाइटनमेंट। जैसे मैंने अभी बात की कि डार्कनेस के बाद लाइट है, सो डेफिनेटली स्पिरिट ने हमें कंफर्मेशन दी है कि यस, बिल्कुल लाइट आ रही है, एनलाइटनमेंट आपके पर्सन, um, का ये एक यूँ कह लीजिए कि स्पिरिचुअल अवेकनिंग का प्रोसेस चल रहा है और आपके पर्सन लाइट की तरफ आ रहे हैं। Next we have I am sorry, service. Literally कोई सर्विस में हो सकता है, आई I mean mean, कोई नर्स हो सकती हैं, um, कोई डॉक्टर हो सकता है, कोई पुलिस में हो सकता है, आर्मी में हो सकता है, बट आई फील कि कोई एनजीओ से भी अटैच हो सकता है। कोई ऐसा काम आप या आपके पर्सन करते हैं जो, आ, लोगों के काम आने वाला है, राइट? सो इसके अलावा इस कार्ड से ये मैसेज भी आ रहा है कि शायद आपके पर्सन के घर में कोई बीमार है और वो लुक आफ्टर कर रहे हैं। With this card I also feel कि वो आपके लिए प्रेजेंट होना चाहते हैं, क्योंकि हमारे पास सिक्स ऑफ पेंटिकल्स है जो कि equal balance of give and take है। उनको पता है कि ये चीज़ें बैलेंस नहीं थी आप लोगों के कनेक्शन में, वो चाहते हैं इस कनेक्शन पर इन्वेस्ट करना। और with this card I also feel कि वो आप, आपकी भी, आपको सपोर्ट करना चाहते हैं। यस, बिल्कुल इस कार्ड से ये भी एक मैसेज आ रहा है। सो लेट्स सी कि वो और क्या फील करते हैं। उन्हें उनकी हिडन फीलिंग्स की हम बात कर रहे हैं। सर्विस के कार्ड से एक और स्पेसिफिक मैसेज आ रहा है कि जैसे उनकी डीपेस्ट डिज़ायर है कि वो आपके ग़ुलाम बन जाएं। I don't know, ये बड़ा स्पेसिफिक मैसेज है, बट ये उनकी हिडन फीलिंग्स हैं जो शायद वो कभी आपसे बयान ना करें, शेयर ना करें। हो सकता है किसी से कर भी दिया हो, बट उनको, उनका ये दिल करता है कि वो आपके ग़ुलाम बन जाएं। जैसे एक ग़ुलाम करता है कि फूल बिछा दे रास्ते में, तारे तोड़ लाए। ये बहुत चीज़ी है, आई नो, बट ये जस्ट एग्जाम्पल्स हैं। बट उनको ये फीलिंग आती है कि वो आपके ग़ुलाम बन जाएं, या फिर आपने उन्हें अपना ग़ुलाम बना लिया है, not in a bad sense. ऐसा नहीं कि आपने रस्सी से उनको बांध दिया है या आपने फोर्स किया है, आपकी ग्रेस, आपके प्यार ने उन्हें अपना ग़ुलाम बना लिया है। इससे मुझे ये भी महसूस हो रहा है। So this is very beautiful. Let's see कि और उनकी हिडन फीलिंग्स क्या हैं।
डेफिनेटली उन्हें ये फील होता है कि they are alive and I feel कि इससे ज़्यादा मुझे इस पर कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है। And I am really feeling very heavy heavy inside. मुझे लगता है आप में से किसी की बड़ी हैवी फीलिंग है इस वक्त, मे बी आप में से किसी को रोना भी आ रहा हो। So this is very overwhelming. आपके पर्सन डेफिनेटली आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। ये उनकी हिडन फीलिंग्स हैं कि आपने एक मरे हुए इंसान में ज़िंदगी जगा दी। लिटरली आई फील कि आपके पर्सन ने एक लंबे अरसे से महसूस नहीं किया था प्यार, बटरफ्लाइज, वो एक एक स्पार्क, राइट, जो पहले प्यार में होता है। एंड यू नो कि मैं आ, पहले प्यार पर ही सिर्फ यकीन नहीं रखती। आई बिलीव कि आपको एक दफ़ा नहीं बल्कि जब आप दूसरी दफ़ा प्यार करते हैं तो आपको पहले से भी ज़्यादा होता है, क्योंकि दिल हमारा एक ही है और दिल प्यार करना जानता है और सिर्फ प्यार करना जानता है। और अगर आपने एक दफ़ा प्यार कर लिया है तो आप दोबारा भी कर सकते हैं, पहले से भी ज़्यादा कर सकते हैं। सो एनीवेज आई फील कि आपके पर्सन ने एक लंबे समय के बाद ये स्पार्क महसूस किया आपके साथ। उन्हें लगा कि यस, ये दिल अभी भी धड़क रहा है, ये दिल तो अभी भी तेज़ी तेज़ी से ये हार्ट बीट चलती है, अभी भी बटरफ्लाइज फील होती हैं, अभी भी होता है। सो आई फील कि दिस दिस इज़ वेरी डीप। आपके पर्सन की ये हिडन फीलिंग्स हैं जो शायद वो आपसे कभी ना कहें, but they really feel that. So अब उनकी तरफ से चैनल्ड मैसेजेस होंगे आपके लिए। अगर अभी वो आपसे कुछ कहते तो क्या कहते? Okay, four messages. So let's start. First we have, I know I made a huge mistake. If they pushed you away, और अगर वो अपने आप को रोकते हैं, आगे नहीं बढ़ते हैं, व्हाटएवर जो भी हुआ आप लोगों के दरमियान, आपके पर्सन को अपनी गलती का एहसास हो रहा है, डेफिनेटली हो रहा है। Next we have, I am just doing what I have to do right now. So जैसे मैंने आपको शुरुआत में कहा कि बहुत कुछ चल रहा है अभी उनकी ज़िंदगी में, जेन्युइनली चल रहा है, और वो आपको यही बताना चाहते हैं कि अभी मुझे यही करना है, मुझे करना होगा, मैं बाउंड हूँ, I can't help it, but I have to go to that direction, different direction, right? So आपके पर्सन काफ़ी ज़्यादा हेल्पलेसनेस नज़र आ रही है मुझे इस कार्ड में, बट आपको लेकर बहुत ज़्यादा होपफुल हैं। इट्स नॉट अबाउट यू, ये कार्ड उनकी ज़िंदगी के बारे में है, जो परेशानियां उनकी ज़िंदगी में चल रही हैं। It's not about you.
It's not going to be easy. It's going to be really hard. We are going to have to work at this every day. But I want to do that because I want you. Wow, so ये बहुत अच्छा मैसेज है। आसान नहीं है ये कनेक्शन, बहुत मुश्किल होगा, इतना मुश्किल कि हम सोच भी नहीं सकते इतना मुश्किल ये कनेक्शन हो सकता है। लेकिन मुझे फ़ाइट करना है इस कनेक्शन के लिए और मैं फ़ाइट करूँगा या मैं फ़ाइट करूँगी क्योंकि आई वांट यू. आप उन्हें चाहिए हैं, they need you and they want you and they will fight for this connection definitely. And last we have it really was me not you. So again जो मैंने आपसे पहले बोला था कि इसमें कोई कसूर आपका नहीं था, जो भी उन्होंने किया, जैसे भी एक्ट किया, जो भी कहा, इसका ये मतलब नहीं था कि आप में कोई कमी है। आपसे उन्होंने प्यार हमेशा किया है, लेकिन ये उनका प्रॉब्लम था, ये उनके सर्कमस्टांसेस थे। मे बी उन्हें ऐसा लगता है कि वो अनलकी थे, सर्कमस्टांसेस आप लोगों के ख़िलाफ़ जा रहे थे। सो, आपकी कोई गलती नहीं थी इसमें। It really was me not you. So ये वो आपसे कहना चाहते हैं। अब जाते जाते हम एक मैसेज आप लोगों के इस कनेक्शन से रिलेटेड देख लेते हैं, स्पिरिट का क्या कहना है इस कनेक्शन पर आपके लिए, मेरे व्यूअर के लिए, या कोई एक्स्ट्रा मैसेज स्पिरिट की तरफ से जाते जाते, कोई गाइडेंस आप लोगों के लिए, स्पेशली मेरे व्यूअर के लिए। Okay, we have one card. So be willing to express love. Wow, this is a beautiful card to end this reading. Number 6 है ये। So 6 हार्मनी का नंबर है। Um, be willing to express love, express love to receive love. कभी भी हेट एनर्जी में मत रहिएगा, डाउट में मत रहिएगा। आई फील कि स्पिरिट ने आपको ये कहा है कि ट्रस्ट करें, फेथ रखें अपने पर्सन पर, वो आपके साथ लॉयल हैं, और रिसेप्टिव रहें। ऐसा मत कहें कि वो आएगा तो मैं उसके साथ ये करूँगी, वो आएंगे तो मैं ये कहूँगा, ऐसे मत कहिए। उन्हें माफ़ कीजिए, उन्हें प्यार दीजिए और फिर आप रिसीव करेंगे प्यार। अगर आप हेट एनर्जी में रहेंगे, एंगर में रहेंगे, तो वो एनर्जेटिकली पिक करेंगे आपकी एनर्जी और फिर वो नहीं आगे बढ़ पाएंगे। जब आप एक स्पेस क्रिएट करेंगे, हारमोनियस स्पेस अपने इर्द गिर्द, अपनी एनर्जी को क्लियर करेंगे, डेफिनेटली आपके पर्सन उस एनर्जी शिफ्ट को फील करेंगे और फिर वो आपसे कम्युनिकेट कर पाएंगे। बहुत से लोग ये समझते हैं कि लॉ ऑफ अट्रैक्शन काम नहीं कर रहा। तो पहली बात तो ये कि ये जुमला ही गलत है कि लॉ ऑफ अट्रैक्शन काम नहीं कर रहा, because law of attraction is law of gravity.
सो लॉ ऑफ ग्रेविटी कोई कह सकता है कि काम नहीं कर रहा? रात में क्या हम लोग उड़ने लग जाते हैं? नो, लॉ ऑफ ग्रेविटी हर वक्त काम कर रहा है और यही लॉ ऑफ अट्रैक्शन है। What goes around comes around. So I feel के ये मैसेज बड़ा मेरा क्लियर था कि अगर आप में से कोई भी इंसान, वैसे तो मुझे नहीं लग रहा, लेकिन अगर कोई इंसान ये समझता है कि ये सब झूठ है और ये एनर्जी कुछ नहीं होती, तो फिर आपकी मर्ज़ी। बट जिन लोगों को बिलीव है, जो फेथ रखने वाले लोग हैं, उन्हें मालूम है कि एनर्जी इज़ एवरीथिंग और हम एनर्जी के थ्रू कनेक्ट करते हैं। हर चीज़ में एनर्जी है, हर चीज़ से एनर्जी के थ्रू कनेक्ट करते हैं। सो स्टे पॉजिटिव आपसे ये कहा जा रहा है। Be willing to express love. जब मौका मिले प्यार से बात करें, कंपैशनेट रहें, कंपैशन शो करें। जैसे हम चाहते हैं कि हमें, हमारे साथ, अ, लोग कंपैशनेट रहें, हमसे प्यार से बात करें, बिल्कुल इसी तरह कंपैशन शो करना है आपने, क्योंकि आई फील कि आपके पर्सन को बहुत ज़रूरत है सिंपैथी की भी, कंपैशन की भी और आपके प्यार की भी। सो, बहुत खूबसूरत मैसेज था ये जाते जाते आप लोगों के लिए, और ये आप लोगों की रीडिंग थी। कुछ भी आपसे रेजोनेट किया, पसंद आया, मुझे आपने ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताना है। अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जाते जाते मेरी हमेशा आप लोगों के लिए दुआ होती है कि आप लोग जो भी अपनी ज़िंदगी में मैनिफेस्ट करना चाह रहे हैं, न्यू लव, ट्रू लव आपकी ज़िंदगी में ज़रूर मैनिफेस्ट हो और ज़रूर होगा, क्योंकि you are worthy of love and you are lovable. अपने आप को ये ज़रूर बताया करें। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। I will see you in my next video. Till then, love you lots, bye bye.